हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स लिमिटेड के बारे में। और टाटा मोटर लिमिटेड में आज अगर हम देखें तो क्लोजिंग तीन सौ इक्कीस रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास हुई है। बातचीत को आगे बढ़ाते हैं और आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए भैया, bell icon को हिट करना मत भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एंजल ब्रोकिंग एंड अपस्टॉक्स में डीमैट अकाउंट ओपनिंग के लिंक मिलते हैं। अगर आप हमारे लिंक के थ्रू डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं या हमारे साथ जुड़ते हैं तो आपको मैं अपने Telegram ग्रुप में, पेड Telegram ग्रुप में ऐड करूंगा, जहां पे आपको काफ़ी बढ़िया सर्विस प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है ना। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं और आज का भाव सबसे पहले समझते हैं, ओपनिंग क्या है आज की। तो आज ओपन कहीं तीन सौ बीस रुपये पच्चीस पैसे के आसपास हुआ और हाई गया तीन सौ चौबीस रुपये पच्चीस पैंतालीस पैसे और लो तीन सौ सोलह अस्सी और तीन सौ इक्कीस रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास क्लोजिंग हो गए। बाजार में ऊपर जाते जाके फिर नीचे आता हुआ दिखा बाजार, सेम उसी तरह से ये भी पैटर्न बनाया है। देखिए यहाँ पे दो चार न्यूज़ेस हैं और आप सबको पता है कि टाटा मोटर पिछले कई दिनों से बहुत चर्चे में रहा, एलन मस्क के साथ पार्टनरशिप होगा खबर आई और एकदम से इसमें हमें पूरी तेज़ी देखने को मिल गई। और उसके बाद फिर आ, अभी कुछ ही दिन पहले ये न्यूज़ कैंसिल होती हुई भी दिखी और गिरावट भी थोड़ी बहुत हमें दिखी और भी कई सारी न्यूज़ेज आई। फिर हमें कहीं ना कहीं हमें ये पता है कि भैया टाटा मोटर्स जो है वो ईवी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की दुनिया में कदम रख चुका है और इनकी दो दो गाड़ियां आपको नज़र भी आ गई हैं, तो काफ़ी बढ़िया बात है ये। बट यहाँ पे कुछ और भी न्यूज़ेस हैं, हम टोटल सारी न्यूज़ेस को रिकवर यहाँ पर कवर करेंगे, लेकिन सबसे पहले कुछ फंडामेंटल्स देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक लाख ग्यारह हज़ार करोड़ की कंपनी है ये और तीन सौ पंद्रह रुपये कल का भाव यहाँ पे नज़र आ रहा है। अगर एक साल का आप लो देखेंगे तो तिरसठ रुपये का लो लगा है और वहीं हाई देखें तो तीन सौ सत्तावन रुपये का लगा हुआ है, ठीक है ना। बुक वैल्यू एक सौ बावन रुपये का है, डिविडेंड का यील्ड यहाँ पे अभी आपको कुछ नज़र नहीं आएगा। फेस वैल्यू इसका जो है वो दो रुपये का है। काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन हो गया था ऑटो सेक्टर, उसके बाद ये काफ़ी अब बढ़िया रिकवर किया है। और अगर अभी मैं बात करूँ तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी बढ़िया है अपने गाड़ियों से पकड़ बना रहा, चाहे आप बात करें हैरियर की, चाहे आप बात करें नेक्सन की, चाहे आप नेक्सन ईवी की बात करें, काफ़ी बढ़िया ये पकड़ बना रहा है। लेकिन कंट्रोवर्सी भी है, कुछ न्यूज़ेस भी हैं, सब डिस्कस करेंगे। आप, आप प्रॉफिट देखिए किस तरह से सेल्स इनका ग्रोथ हुआ है, चाहे आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें, बढ़िया ग्रोथ नज़र आएगा, बढ़िया प्रॉफिट नज़र आएगा, ठीक है ना। यहाँ पर अगर बैलेंस शीट पे नज़र डालोगे तो बढ़िया इनके पास रिजर्व भी है, यानी पचास हज़ार करोड़ के राउंड का रिजर्व भी है, कर्जे भी हैं और टाटा ग्रुप के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आने वाले तीन चार सालों में आपको डेट फ्री कंपनी बनती हुई ये नज़र आएगी, जैसे कि उन्होंने अनाउंसमेंट कर रखा है।
बयालीस परसेंट स्टेक जो है प्रमोटर्स के पास है, एफ आई ने पंद्रह परसेंट माल ले रखा है, डी आई ने बारह परसेंट ले रखा है। और वहीं अगर पब्लिक की बात करें हमारे और आपकी तो उनतीस परसेंट दिखा रहा है, लेकिन उनतीस परसेंट से देखिए तो सिटी बैंक का न्यूयॉर्क वाला डिपार्टमेंट जो है वो ग्यारह परसेंट ले रखा है और राकेश झुनझुनवाला साहब जी ने एक पॉइंट उनतीस परसेंट ले रखा है। तो यहाँ पर अगर मैं निकाल दूँ इसको तेरह चौदह परसेंट माल निकल जाता है और हमारे पास काफ़ी थोड़ा माल दिखता है आम रिटेल पब्लिक के पास, ठीक है ना। तो ये बात हो गई। अब हम यहाँ पे इसकी न्यूज़ेस वगैरह को समझेंगे। सबसे पहले फंडामेंटल हमने समझ लिया कि एक प्रॉब्लम जो हमें दिखा डेट, वो डेट डेट जो कंसर्न है वो कंसर्न ख़त्म होता हुआ आपको नजर आएगा, क्योंकि टाटा ने कहा है तो मतलब ख़त्म होगा। देखिए अगर अदर कोई कंपनी होता वो कहता कि हम तीन साल में डेट फ्री हो जाएंगे, मैं इतना गौर से नहीं लेता, लेकिन टाटा ग्रुप ने कहा है, मतलब उनका मार्केट में एक रेपुटेशन है। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट में जरूर बताइए, क्या जो टाटा ने कहा आपको ऐसे ही जाने देंगे? यार उनके कुछ एथिक्स है। अगर रिलायंस कहता ना तब भी मैं उतना ध्यान नहीं देता, लेकिन यहाँ पे टाटा ने कहा है तो मैं ध्यान दूंगा। रिलायंस कुछ भी कर सकता है अपने पैसों के लिए, प्रॉफिट के लिए, लेकिन ये अपने एथिक्स को फॉलो करते हैं और टाटा टाटा ही है। टाटा के सारे प्रोडक्ट्स मुझे ओके लगते हैं, सारे शेयर्स मुझे ओके लगते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे न्यूज़ेस की तरफ हम एक एक करके चलते हैं, कई सारी न्यूज़ेस आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट ने यहाँ पर दुख देता हुआ नज़र आया है। टाटा मोटर्स को एक चैलेंज देखने को मिला है, जहाँ से हमें ग्रोथ मतलब शेयर प्राइस बढ़ते हुए देखने को रुक गए। ये नेक्सन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है, नेक्सन है, और यहाँ पर हमारे अरविंद जी, अरविंद केजरीवाल जी, इन्होंने क्या किया, कहा इन्होंने दिल्ली में जो सब्सिडरी मिल रही थी उस सब्सिडरी को डीलिस्ट कर दिया, सब्सिडरी को हटा दिया। तो ये काफ़ी यहाँ पर एक प्रॉब्लम वाली बात आ गई कि जब मतलब जैसे कि आप अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल लेते हो तो वहाँ पे आपको सब्सिडरी मिलती है, लेकिन इन्होंने यहाँ कैंसिल किया, तो एक ये बात आ गई यहाँ पे। और यहाँ पे देखेंगे अगर आप तो टाटा मोटर्स ने आ, ऑफर किया है अप टू सत्तर परसेंट, सत्तर हज़ार का डिस्काउंट, सॉरी सत्तर परसेंट नहीं, माई मिस्टेक कहने कह दिया। अगर यहाँ पे आप इनकी गाड़ियाँ लेते हैं, हैरियर देख लो, चाहे आप चाहे आप नेक्सन देख लो, चाहे आप नेक्सन ईवी, चाहे आप टिगोर देख लो, तो ये गाड़ियाँ अगर आप लेते हो तो आपको अप टू सत्तर परसेंट तक के डिस्काउंट मिल सकते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है और इसमें हमें आ, इसके वजह से भी तेज़ी देखने को मिल सकती है। एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे, आपको पहले भी न्यूज़ पता होगा, फिर से दोबारा हम डिस्कशन कर लेते हैं। Tata motor share holder approve hiving off passenger vehicle. यहाँ पर पीवी को क्या किया, अलग करने की बात कर रहे हैं, अलग कंपनी बनाने की बात कर रहे हैं, कमर्शियल और पैसेंजर व्हीकल को अलग। तो बहुत अच्छी बात है मेरे वजह से, मेरे हिसाब से। आपको क्या लगता है, ये कमर्शियल और पीवी अगर अलग होता है तो क्या ये गलत है? मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा है। शॉर्ट टर्म में आपको इसका बेनिफिट चाहे ना देखने को मिले, लेकिन लंबे समय में भैया ये राजा कहलाएगा और काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इसका बेनिफिट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। अब कुछ हम चार्ट पर चर्चा कर लेते हैं, कुछ बातचीत हम कर लेते हैं इस पर। तो अगर मैं बात करूँ तो नीचे जो सपोर्ट जोन इसका बन रहा है तो वो तीन सौ एक रुपये का बन रहा है, यानी तीन सौ एक रुपये को अगर ब्रेक करके ये नीचे जाता है तो आपको और भी नीचे ये जाता हुआ दिखेगा। लेकिन आज मैं कह रहा हूँ, मैंने इसको अपने पोर्टफोलियो में डाल रखा और मुझे नहीं पता आप डालोगे या नहीं डालोगे या डाल रखे हो, बट मैंने अपने पोर्टफोलियो में टाटा मोटर्स को डाल दिया। और आप बिलीव कीजिए, अगर इसका प्राइस 200 भी आ जाता है तो मैं हिलने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मैं विज़न जो लेके चल रहा हूँ एक लॉन्ग टर्म का विज़न लेके चल रहा हूँ। ईवी, मैं ईवी को देखकर चल, देखिए मारुति भी ईवी लेके आ रही है और टाटा भी ईवी लेके आ रहा है और, और भी कंपनियां हैं, महिंद्रा भी है जो कि ईवी लेके आएंगे। लेकिन यहाँ पे मुझे जो टाटा मोटर का लग रहा है ना, वो मुझे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ लग रही है, क्योंकि जब लोग सोचेंगे ये तैयार करके बैठा होगा, इनका बहुत सारा, इनके हैंड्स है, बहुत सारे हैंड्स हैं, इनके बहुत सारे लेग्स हैं, तो मतलब बंदे के नहीं कंपनी के बोल रहा हूँ। तो कुल मिला जुला के टाटा मोटर मुझे काफ़ी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला। आने वाले, मैं चौंकूंगा नहीं अगर आने वाला जो टाइम होगा उसका उस समय प्राइस हज़ार रुपये प्लस हो गया। देखिए थंबनेल भी मैं जो बनाने वाला हूँ ना, ये बनाया नहीं है मैंने, उसमें मैं लिखूंगा टाटा मोटर का टारगेट हज़ार प्लस, और मैं इस बात को चौंकूंगा नहीं, मैं एकदम आराम से एग्री करता हूँ कि मुझे हज़ार प्लस का टारगेट भी इसमें मिलेगा, बशर्ते मुझे इंतज़ार करना पड़ेगा इस चीज़ का। और ये चीज़ कब होगा, जब आ, इंडिया में गाड़ियाँ काफ़ी ज़्यादा हद तक इलेक्ट्रीफाइड हो जाएंगी, यानी कम से कम 10-15% गाड़ियाँ तो इलेक्ट्रीफाइड हो जाएंगी, मतलब 5 साल का मिनिमम समय लग सकता है इसमें। और मैं उस टाइम तक इसका वेट करूंगा और लंबे समय के लिए अगर ये मुझे 200 में मिलता है तो मैं और एवरेज करूंगा, अगर मुझे ये 150 में मिलता है तो मैं और एवरेज करूंगा, यहाँ पे मैं और माल लूंगा, एवरेज मतलब और एक्युमुलेट करूंगा और लेकर मैं लंबे समय के लिए वेट करूंगा। आपका क्या कहना है ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा, बहुत ज़रूरी होती है ये। और डिस्क्रिप्शन में अगर आप देखोगे तो हमारा एक नया चैनल है मनी सुरक्षा, आपका सपोर्ट चाहिए, आपकी सपोर्ट की वजह से ही सब कुछ हो पाएगा। जिस तरह से आपने हमें इस चैनल पे सपोर्ट किया है उस चैनल पे भी सपोर्ट कीजिए मनी सुरक्षा पे, क्योंकि मैं नहीं चाहता बाई चांस अगर कोई दिक्कत ना आए, रब ना करे कोई दिक्कत आए, अगर कोई दिक्कत आती है तो आपका साथ हमारा ना छूट जाए, इसलिए उस चैनल पे भी आप एडवांस में रहिए। और हम उस चैनल पे आपके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आएंगे, नॉलेज, नॉलेज वाली वीडियोस लेके आएंगे। और साथ में संडे का हमने प्लान किया है, जिस तरह से हम हर संडे को अपने हमने सोचा था कि एक वेबिनार करेंगे, एक आ, कुछ सीखेंगे साथ में मिलजुल कर, तो इस संडे को हमने ऑप्शन राइटिंग के बारे में सोचा है, ऑप्शन राइटिंग हम समझेंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो संडे 11 बजे हमारे चैनल पर ज़रूर आ जाना। Thank you.